जय हिंद दोस्तों, welcome back to Success Plus Academy. दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत चर्चित केस की दोस्तों, जो पुराना केस है लेकिन हाल ही में काफ़ी ज़्यादा चर्चा में बन गया है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ bilkis Bano case की। दोस्तों इनका नाम Gujarat दंगों से जो विक्टिम है उनके रूप में जाना जाता है। इनके साथ में दोस्तों काफ़ी अमानवीय कृत्य किए गए थे भूत में, जिसकी सज़ा किसी को दी गई थी और अभी उन सज़ा भुगत रहे अपराधियों को रिहा कर दिया गया है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ उस न्यूज़ की जो आप अभी तक देख चुके होंगे कि 11 जो अपराधी थे, 11 जो Convicts थे, उनको रिलीज़ कर दिया गया है Gujarat सरकार के द्वारा। तो दोस्तों इस वीडियो में आप जानेंगे कि सरकार को ऐसी कौन सी पावर है जिस पावर के दम पे सरकार किसी भी अपराधी जिसे उम्र कैद की सज़ा हो उसे रिलीज़ कर सकती है। क्या सरकार द्वारा ऐसा करना सही है? अच्छा, अगर सरकार करती है तो उसके आधार क्या-क्या होते हैं, किस आधार पे किसी अपराधी को रिहा किया जाता है? अच्छा, कौन-कौन से अपराध के केस में उनको रिहा किया जाता है, जैसे कि काफ़ी जघन्य अपराध जैसे मर्डर, बलात्कार, इन केसेस में क्या उनको रिहा किया जाता है या नहीं किया जाता है? ये सारी चीज़ दोस्तों आप इसमें देखेंगे। साथ ही इसमें आप देखेंगे दोस्तों कि जो आज़ादी का अमृत महोत्सव है, जिसके तहत जून में एक योजना लाई गई थी जिसमें ये कहा गया कि जेल में बंद जो अपराधी हैं उन्हें उनके आचरण वगैरह के हिसाब से रिलीज़ किया जाएगा, उम्र जो उनको बीमारियां हैं उसके हिसाब से रिलीज़ करेंगे। तो क्या ये अपराधी भी उसी जो योजना है उसी के तहत रिलीज़ हुए हैं या Gujarat सरकार की इसको इसके लिए कोई स्पेशल योजना पुरानी थी या नहीं है वो चली है? काफ़ी सारी बातें दोस्तों आपको इस लेक्चर में जानने को मिलेगी, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि पूरा मैटर क्या है। दोस्तों ये वो अपराधी हैं, इनका जेल से बाहर आने के बाद में मिठाई खिलाकर स्वागत किया जा रहा है। दोस्तों मैं सारे फैक्ट्स आपके सामने रखूंगा और लास्ट में मैं निर्णय जो है वो आपके ऊपर छोड़ूंगा, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि आपके अंदर निर्णय लेने की वो क्षमता मौजूद है। चलिए दोस्तों, Gujarat में दंगे हुए थे, आपको पता है, जो साबरमती एक्सप्रेस है उसमें कुछ लोगों द्वारा आग लगाई जाती है, उसके बाद में वहाँ पे जो सांप्रदायिक तनाव है वो बढ़ जाता है, हिंदू मुस्लिम तनाव वहाँ पे बढ़ जाता है और दंगे हो जाते हैं। वहीं पे दोस्तों गोधरा में काफ़ी ज़्यादा हत्याकांड होते हैं और वहीं पे दोस्तों एक जो दाहोद ज़िला होता है वहाँ पे एक bilkis bano नाम की औरत जो 21 साल की थी उस वक्त, उसका दोस्तों 11 लोगों द्वारा रेप कर दिया जाता है। साथ ही दोस्तों 7 लोगों का उनके परिवार का कत्ल कर दिया जाता है। उसके बाद में इतना ही नहीं, जब 3 घंटे बाद उन्हें होश आ जा, होश आता है तो वो दोस्तों नग्न अवस्था में बाहर जाती हैं और उसके बाद में वहाँ का कोई होम गार्ड उन्हें स्टेशन लेके जाता है। फिर दोस्तों वहाँ पे उनके साथ मतलब वहाँ पे भी पुलिस वाले उनका रिपोर्ट लिखने से कतराते हैं और उसके बाद में 2004 में फाइनली एक रिपोर्ट लिखी जाती है और वो सामने आते हैं। फिर दोस्तों इस केस को मुंबई ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। मुंबई ट्रांसफ़र करने के बाद में वहाँ पे जो सीबीआई कोर्ट है 2008 में, उन्होंने दोस्तों इन आरोपियों को दोषी पाया, इन लोगों को दोषी पाया और इन्हें उम्र कैद की सज़ा दी। दोस्तों अब सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के वर्ड्स क्या थे ये भी मैं आपको बताऊंगा, इनकी जो वकील थी उनका क्या कहना है ये भी आपको इस लेक्चर में बताऊंगा। तो दोस्तों 2002 से 2004 के बीच में ये होता है, 8 में इनको सज़ा सुनाई जाती है। 2019 में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में ये केस एक बार वापस से पेज पे आता है। हुआ यूँ दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने Gujarat सरकार को आदेश दिया कि इन्हें 50 लाख रुपए का मुआवजा और एक सरकारी नौकरी दी जाए, जो कि Gujarat सरकार द्वारा नहीं दी जाती है। उसके दोस्तों विपरीत दलील Gujarat सरकार के वकील द्वारा ये की जाती है कि इनके लिए 10 लाख का मुआवजा काफ़ी होगा। दोस्तों आप खुद बताइए, क्या Gujarat सरकार की ये दलील सही थी या नहीं थी, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ। सुप्रीम कोर्ट का कहना था 50 लाख का मुआवजा इनको दीजिए आप, और Gujarat सरकार ने कहा कि नहीं नहीं 50 लाख नहीं 10 लाख का बनता है, हम वो दे देंगे। तो ऐसा करना दोस्तों कौन सी सरकार को शोभा देता है? जब हम सामाजिक न्याय की बात कर रहे हैं, जब हम दोस्तों एक तरफ हमारे प्रधानमंत्री आज आज़ादी के अमृत महोत्सव पे जो भाषण होता है उसमें बोलते हैं कि महिलाएं इस देश को आगे लेके जाती है, उस देश में दोस्तों ऐसी जो सोच है, ऐसी विचारधारा किस हद तक जायज़ है, ये मैं आप पर छोड़ता हूँ। चलिए दोस्तों ये मैटर था पूरा, मैंने आपको एकदम ब्रीफ में समझाया। अब दोस्तों इसके बाद में हो, होता यूँ है कि ये Gujarat सरकार जो है इस इन्होंने साइड कर लिया खुद को। अब ये जो convicts हैं, ये जो आरोपी हैं, ये सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं लाते हैं, इनको 14 साल 15 साल हो गए हैं। अब दोस्तों किसी अपराधी को अगर उम्र कैद होती है तो उसके बाद दोस्तों उसको 14 साल तक तो जेल में रहना होता है, उसके बाद वो एक रिव्यू पिटिशन डाल सकता है। अच्छा, अब उसमें दोस्तों उसकी सज़ा घटाई जा सकती है। अब सज़ा घटाने के आधार क्या क्या हो सकते हैं दोस्तों? सबसे पहला उसकी उम्र, उसके अपराध की प्रकृति की क्या जघन्य अपराध है या सामान्य अपराध है, कौन सी श्रेणी में जो ये अपराध किया गया है वो आता है। साथ ही दोस्तों एक जेल में जो उसका व्यवहार था वो कैसा था, उसके हिसाब से दोस्तों सज़ा घटाई कम की जा सकती है, मतलब सज़ा कैंसिल की जा सकती है, रद्द की जा सकती है। अब दोस्तों अगर सरकार को वहाँ पे ऐसा लगता है कि कैदी जो है, जो अपराधी है, उसने अपने अपराध के हिसाब, हिसाब से सज़ा पा ली है, तो भी उसे रिहा किया जा सकता है। कभी-कभी उसको बहुत ज़्यादा बीमार हो तो भी उसको रिहा किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों कई कई केस में उम्र कैद में दोस्तों उम्र भर के लिए रखा जाता है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट टिल डेथ, ये आपने वर्ड सुना होगा। इस प्रावधान के तहत दोस्तों जो बंद कैदी होते हैं उनको छोड़ दिया जाता है, लेकिन जो संगीन मामले होते हैं, अब संगीन मामलों में दोस्तों मर्डर जो हो गया, बलात्कार हो गया, उसके अलावा दोस्तों मतलब मनी लॉन्ड्रिंग का केस हो गया, देशद्रोह हो गया, इन मामलों में दोस्तों ये सब प्रावधान नहीं होते। चलिए अब दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में याचिका गई, सुप्रीम कोर्ट ने Gujarat सरकार को ये भेजा वापस कि हाँ आप लोग विचार कीजिए। तो Gujarat सरकार में दोस्तों एक जगह है पंचमहल Gujarat में, वहाँ के एक कलेक्टर हैं सुजल, इन्होंने दोस्तों इनके नेतृत्व में एक कमेटी बनी। उन्होंने बताया कि मतलब हम लोग सर्वसम्मति से कहते हैं कि इनको रिहा कर देना चाहिए। अब राज्य सरकार के उन्होंने सिफारिश भेजी। अब सिफारिश भेजने के बाद और दोस्तों Gujarat सरकार ने इन्हें रिहा कर दिया गया है। अब मैं तो आपको बता दूं दोस्तों, 2008 में इन आरोपियों को सज़ा भी सीबीआई कोर्ट द्वारा दी गई थी। सीबीआई कोर्ट ने दोस्तों दो डॉक्टर, पांच पुलिस वाले समेत ग्यारह, मतलब ये अठारह लोग टोटल, इनको दोषी पाया था और इन पर दोस्तों मुकदमा चलाने की बात की थी, इनको सज़ा देने की बात की थी। इनमें से एक व्यक्ति जेल में ही बंद मर गया और उसके बाद दोस्तों अब बचे हुए ग्यारह जने, इनकी अभी रिहाई हो गई है। अब दोस्तों पोस्टमार्टम ठीक से नहीं किया डॉक्टर्स ने, इस वजह से उनको सज़ा हुई। पुलिस वालों ने अपना कार्य सही से नहीं किया, इस वजह से उनको सज़ा हुई। और ये जो आरोपी हैं इन्होंने अपराध किया, इस वजह से इनको सज़ा हुई थी। लेकिन अभी जो ग्यारह अभियुक्त हैं, जो आरोपी हैं, इनको दोस्तों सरकार द्वारा रिहा कर दिया गया है। अब हम देख लेते हैं दोस्तों कि इन्हें रिहा क्यों किया गया। सबसे पहले दोस्तों remission policy, माफ़ी की दोस्तों जो नीति है, माफ़ करने की नीति, सॉरी, इसमें दोस्तों आपको जैसे मैंने बताया, special CBI court in Mumbai had on January 21, 2008 sentenced the 11 accused to life imprisonment on the charges of gang rape and murder of the Bilkis Bano and her family. अच्छा, अब दोस्तों ये आपको मैं बता चुका हूँ। अब Gujarat गवर्नमेंट ने ऐसा कर दिया है। अब Gujarat गवर्नमेंट ऐसा करने के बाद दोस्तों वो अपोजिशन से भी गिर गई है। और दोस्तों Gujarat गवर्नमेंट की जो अभी की जो नीति है जिसके हिसाब से इन्हें रिहा किया गया है, वो दोस्तों सेंटर से भी क्लैश हो रही है, क्योंकि सेंटर की जो नीति थी वो मैं आपको भी समझाता हूँ वो क्या थी। दोस्तों सेंटर की नीति थी आज़ादी का अमृत महोत्सव, 75 year of independence, the centre issued guidelines to states. Rape convicts are listed among those who are not be granted release under this policy. Centre की ये पॉलिसी थी दोस्तों। अब technically the centre's guideline may not apply to the Bilkis Bano case. In freeing the eleven man convicted of conspiring to rape a pregnant woman. दोस्तों वो पाँच महीने की उस वक्त की प्रेग्नेंट थी जिस वक्त उनके साथ में ज़्यादती की गई थी। And murder, the Gujarat government followed its own policy of 1992। दोस्तों इन्हें जो अभियुक्तों को जो आरोपी हैं इनको जो सज़ा माफ़ की गई है वो 1992 की पॉलिसी के हिसाब से की गई है। अब दोस्तों इसके पीछे का तर्क Gujarat सरकार ने ये दिया है कि इनका जो एक अभियुक्त है शाह, उस वो जो दोस्तों आरोपी है वो उसी के हिसाब से आरोपी है और उसे उसी वक्त के हिसाब से सज़ा दी जाएगी। Okay, Supreme Court direction in May to consider to a remission plea by one of the convicts, ये दोस्तों मैं आपको बता दिया है। अच्छा सर इतना हो गया फिर अब सेंटर इज नॉट हैप्पी दोस्तों। The release came after one of the convicts went to the court earlier this year, pleading for premature release under the Code of Criminal Procedure as he had served about 15 years. मैंने आपको बता दिया है चौदह साल तक अगर आप मतलब जेल में रहते हैं, आपका व्यवहार अच्छा है, आपकी उम्र वगैरह ये सब देख के सरकार आपको रिहा करती है, लेकिन सेंटर की जो पॉलिसी थी वो वो नहीं थी। The Supreme Court said a decision can be taken by the Gujarat government as per its 1992 policy which was in place at the time of the conviction. दोस्तों ये मैं आपको बता चुका हूँ, उस वक्त जो लॉ था वो ये था और अभी ये है, लेकिन जब ये अपराधी पकड़े गए थे तो उस वक्त का जो लॉ था उन्हें उसी के हिसाब से सज़ा और रिहाई दी जाएगी। ये दोस्तों हमारे भारत का कानून कहता है।
अब सर आपने कानून की बात कर ली है तो आप ये भी बता दो कि इनको पावर कहाँ से आती है, सेंटर को या स्टेट। सेंटर को चलो पावर है मान लिया, स्टेट को ये पावर कहाँ से आई कि ये किसी को सज़ा माफ़ कर दें? दोस्तों वो भी आपको बता देता हूँ। Who gives the power? CrPC under section 432 grants state governments the power to remit sentences. However, under section 435 of the CrPC, consent of the union government is a necessary. दोस्तों आपको यूनियन गवर्नमेंट से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी for the premature release of the prisoners, particularly in cases where the offences was investigated by a central agency as per CBI. अब दोस्तों क्योंकि पुलिस जो थी Gujarat पुलिस, उसने सही काम उस वक्त किया नहीं था, सीबीआई कोर्ट ने इन्हें सजा दी थी। अब यहाँ पे सीबीआई इन्वॉल्व थी और सेंटर की भी पॉलिसी एक आ रखी थी। तो उस वक्त दोस्तों Gujarat सरकार का ऐसा फैसला दोस्तों सवालिया निशान खड़ा कर रहा है। सेंटर वर्सेस Gujarat यहाँ पे फिर से हो गया है। और दोस्तों ऐसी खबरें भी आ रही है कुछ न्यूज़ सोर्सेज की माने तो कि सरकार जो है, केंद्र सरकार, उन ये इस Gujarat सरकार के फैसले से खुश नहीं है। अब दोस्तों खुश हो भी कैसे? वो दोस्तों ज़्यादती के आरोपी हैं, उनका दोस्तों माला पहना के स्वागत किया जा रहा है, उनको मिठाई खिलाई जा रही है। तो ऐसे में दोस्तों ये जो हमारा मानव समाज है वो ये उसके लिए भी सही बात नहीं है। अच्छा, अब इतना हो गया तो अब इस पर जो विक्टिम हैं, जो bilkis bano है, उनकी जो लॉयर है उन्होंने क्या कहा है? दोस्तों उनकी लॉयर हैं Shobha Gupta, the lawyer of Bilkis Bano, referred to a 2005 judgment by the 5 जज bench of the Supreme Court which said that life imprisonment means until the last breath. इन्होंने दोस्तों बताया है कि उम्र कैद का मतलब होता है अंतिम सांस तक वहाँ पे रहना, जेल में बंद रहना। Further there are two categories of remission. यहाँ पे माफ़ी की दो तरीके हैं, क्या क्या? With regard to heinous crimes, remission is not a matter of right. अब आप पूछोगे ये हेनिश, हेनियस क्राइम क्या होते हैं? ये वही क्राइम है दोस्तों जिनको माफ़ी के लायक नहीं समझा जाता, जैसे कि मनी लॉन्ड्रिंग, देशद्रोह, हत्या, बलात्कार, ऐसी केसेस जो जघन्य अपराध आप हिंदी में बोलते हो जिन्हें, इन्हें हेनियस क्राइम के श्रेणी में रखा जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों किसी के राइट का मैटर यहाँ पे कुछ है नहीं। And secondly there are factors to be looked on to such as crime, the nature of crime and so on. अब नेचर क्या था दोस्तों उस वक्त क्राइम का, ये भी उस वक्त देखा जाना चाहिए। ये लॉयर जो है विक्टिम की वो बोल रही हैं। अब दोस्तों बात आती है कि अब ये मैं दोस्तों आपके सामने सारे फैक्ट्स रख चुका हूँ। फैक्ट्स आपको पता है, जो भी न्यूज़ है वो आप देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे और समझ रहे होंगे। जो फैक्ट थे वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। जो दोस्तों इतिहास था, खूनी इतिहास, वो भी मैं आपको बता चुका हूँ कि दंगों के जो विक्टिम्स हैं वो उनको क्या-क्या सफ़र करना पड़ता है। अब दोस्तों ऐसे में ये क्वेश्चंस मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप इन प्रश्नों का मुझे उत्तर दीजिए। आपको क्या लगता है Gujarat गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए था या नहीं? ये दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन है। क्या आप मानते हैं कि Gujarat गवर्नमेंट का ये डिसीजन सही है? अगर सही है तो इसके दोस्तों पक्ष में या विपक्ष में, सही है तो पक्ष में, नहीं है तो उसके पक्ष में आप अपने अपने तर्क बताइए। अब दोस्तों ये जो सेंटर और स्टेट की रेमिशन पॉलिसी है, क्या आपको नहीं लगता कि सेंटर को एक रेमिशन पॉलिसी बनानी चाहिए और वो स्टेट्स अपने आप फॉलो करें?
या फिर आपको लगता है कि सेंटर को एक गाइडलाइन इशू करना चाहिए कि आपकी remission पॉलिसी में ये ये चीज़ें होनी चाहिए, उसके बाद में आप अपनी remission पॉलिसी बना सकते हैं। इससे दोस्तों जो फेडरलिज्म है उसको भी बढ़ावा मिल जाएगा और जो मतलब तानाशाही है एक तरह की वो भी ख़त्म हो जाएगी सेंटर की, ये भी हो सकता है। अब यहाँ पे आपका क्या सोचना है, सेंटर को दोस्तों खुद से ही एक लॉ बना देना चाहिए, पॉलिसी बनाना चाहिए, या फिर सेंटर को एक ऐसा मतलब सर्कुलर जारी कर देना चाहिए कि अगर स्टेट्स पॉलिसी बनाते हैं तो उनमें इनको शामिल करना ज़रूरी है, और सेंटर द्वारा बनाई गई जो पॉलिसी है, जो सजेशंस है, उन्हीं के हिसाब सारे स्टेट्स की जो पॉलिसी है वो बने, तो दोस्तों उससे जो है कॉन्फ्लिक्ट्स शायद कम हो जाएं। आपको ऐसा लगता है या नहीं लगता, आप बताइए। अब दोस्तों इतना सब कुछ हो चुका है, अब इस केस का फ्यूचर क्या है दोस्तों? bilkis bano जो हैं, जो विक्टिम हैं, क्या उनको वापस से सुप्रीम कोर्ट का रुख करना चाहिए, या उनकी लॉयर क्या कहती हैं इस पर वो भी जब बताएंगी तो वो हम आपको बता देंगे और आगे क्या क्या उनका कहना है। या फिर दोस्तों ये जो अभियुक्त हैं, जो अभियुक्त नहीं सॉरी आरोपी हैं जिन्हें रिहा किया गया है, इन्हें दोस्तों फिर से जेल में डालना चाहिए क्योंकि इन्हें उम्र कैद की सज़ा हुई है और इन्होंने जघन्य अपराध के लिए किया है। अब दोस्तों वापस जेल में डालना सही होगा या नहीं होगा ये भी आप पे छोड़ता हूँ मैं। अच्छा, अगर आप बाहर घूम रहे हैं तो उन्हें दोस्तों समाज द्वारा अपनाया जाना चाहिए या नहीं अपनाया जाना चाहिए, ये भी मैं आपसे पूछता हूँ। क्योंकि दोस्तों अमूमन ऐसा माना जाता है जब कोई मतलब लड़की के साथ में कुछ ऐसा होता है तो समाज लड़की को दोषी ठहराता है, लेकिन यहाँ पे कोर्ट ने भी जो वो ग्यारह आरोपी हैं उन्हें दोषी ठहराया है, वो सज़ा काट के आ रहे हैं। तो दोस्तों उनका माला पहना के और मिठाई खिला के स्वागत करना कहाँ तक उचित है, ये भी मैं आपसे पूछता हूँ दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सारे फैक्ट्स जान चुके होंगे और दोस्तों आप अपने एक निर्णय लेने के बिंदु तक पहुँच चुके होंगे। दोस्तों अगर आप ये समझ चुके हैं तो आप हमें कमेंट में बताइए कि आपका क्या मानना है, यहाँ पे क्या करना चाहिए। मैंने सारे फैक्ट्स आपके सामने रखे हैं, आपका अब यहाँ पे निर्णय ही निर्णायक होगा। आप क्या सोचते हैं ये आप हमें बताइए। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं हमारे Success Plus Academy official app की। दोस्तों आज वहाँ पे बायोलॉजी का कोर्स लॉन्च हो चुका है टेंथ क्लास के लिए एनसीईआरटी का। बहुत ही जल्दी दोस्तों वहाँ पे पॉलिटी एंड ज्योग्राफी के और हिस्ट्री के एनसीईआरटी कोर्स लॉन्च हो, होने वाले हैं। और दोस्तों अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हिस्ट्री में modern history and world history course वहाँ पे लॉन्च हो चुके हैं। तो आप हमारा ऑफिशियल ऐप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर दोस्तों कुछ डेमो लेक्चर आप लेके देख सकते हैं। आपको पसंद आता है तो आप पूरा कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों ये हमारे सोशल नेटवर्किंग साइट पे जो हमारे हैं Success Plus Academy ऑफिशियल के नाम से हम आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमसे आप टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। अच्छा, अगर आप हमसे ऐप पे जुड़ते हैं तो आपको एक फ़ायदा ये भी होगा कि जो अभी हमारे यूट्यूब पे लेक्चर्स आते हैं उनकी पीपीटी प्रेजेंटेशन आपको वहाँ पे फ्री में उपलब्ध करवाई जाती है, तो आपको ये यहाँ पे प्लस पॉइंट मिल जाएगा। दोस्तों अब मिलेंगे आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद। साथ ही दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।